Good morning. आज जो एडिटोरियल चुना गया है डिस्कशन के लिए वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है बट इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस एडिटोरियल को और बात करते हैं इस हेडिंग के बारे में। आप इस हेडिंग को देखिए, Trust deficit लिखा हुआ है। डेफिसिट का मतलब होता है लैक, मीन्स कमी, यानी विश्वास की कमी। अब सवाल ए कि विश्वास की कमी किसके बीच में है और किस चीज़ के बारे में है। एक्चुअली एक जंग छिड़ा हुआ है टेक प्लेटफॉर्म्स जैसे गूगल वगैरह है और न्यूज़ पब्लिशर्स के बीच में, और युद्ध या जंग कहें किस बात को लेकर के है कि अपने अपने हक के लिए है। अब आप देख रहे हैं कि जो न्यूज़ चैनल्स हैं या न्यूज़ पब्लिशर्स हैं वो लिमिटेड होते हैं। लिमिटेड कहने का मतलब उनका काम जो है लिमिटेड है, वो ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते, वो सर्च इंजन की तरह काम नहीं कर सकते हैं। उनका काम है न्यूज़ दिखाना। वहीं जो टेक प्लेटफॉर्म्स है इसका इस्तेमाल कई मायने में होता है। जैसे गूगल, अगर गूगल के चाहें तो इस्तेमाल करके हम लोग न्यूज़ वगैरह भी देख सकते हैं, न्यूज़ के क्षेत्र में भी देख सकते हैं, सर्च इंजन की तरह भी काम करता है। यानी कई इसकी उपलब्धियाँ हैं जिसकी वजह से ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो डोमिनेंट होते हैं किसके ऊपर, न्यूज़ पब्लिशर्स के ऊपर। और इसके न्यूज़ को भी ये दिखा देता है, उसके अगेंस्ट में न्यूज़ पब्लिशर्स को कुछ नहीं मिलता है। तो इन सब बातों को लेकर के विवाद है और ये क्या है मामला पूरा पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। इतना समझ में आ गया होगा कि विवाद किसके किसके बीच में है। तो विवाद है on tech platforms and news publishers, इनके बीच में जो बात है उसके बारे में है। The imbalance of power, power में जो असमानता है, इम्बैलेंस है, मतलब बैलेंस नहीं है, in relation between tech platforms and news publisher is worrying. जो ताकत है, पावर है, डोमिनेंस है, उसके बीच में जो असमानता है, टेक प्लेटफॉर्म्स और न्यूज़ पब्लिशर के बीच में जो ताकत का फ़र्क है, पावर का फ़र्क है, जो इम्बैलेंस है, वो एक चिंता की विषय है, यानी ये चिंता खड़ा कर रहा है। आगे देखिए, the decision of India's competition watchdog, जो फैसला लिया गया है भारत के कंपटीशन वॉचडॉग का मतलब क्या, जो निगरानी रखता है उसको वॉचडॉग कहते हैं, निगरानी रखने वाला, to order investigation into Google. और ये फैसला क्या लिया गया है कि ये इन्वेस्टिगेशन करेगा किसमें, गूगल में।
यानी गूगल का इन्वेस्टिगेशन होगा। फॉलोइंग एक का फैसला लिया गया जब एक एलिगेशंस मतलब आरोप लगाए गए by the country's digital news publishers, किसके द्वारा? भारत के यानी इस देश के डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स के द्वारा जब आरोप लगाए गए गूगल के ऊपर, तब ये फैसला लिया गया जो कि वॉच डॉग है, मतलब जो निगरानी रखता है इस मामले में, उसने फैसला लिया कि गूगल पे इंक्वायरी होगी यानी इन्वेस्टिगेशन होगा। That it has broken anti trust law, और आरोप क्या लगा है इसके ऊपर कि जो एंटी ट्रस्ट लॉ है, एक कानून है जिसके तहत ये सारी चीज़ें होती हैं, मैनेज होती हैं, उसको इसने ब्रेक किया है, तोड़ा है। किसके ऊपर आरोप लगा है? ये आरोप लगा है गूगल के ऊपर। तो जब गूगल के ऊपर ये आरोप लगा कि इसने एंटी ट्रस्ट लॉ को तोड़ा है, तब क्या किया गया, इसके ऊपर जांच के आदेश दिए गए हैं। ये जो जितनी भी घटनाएं हैं, makes a significant moment in a country, एक महत्वपूर्ण क्षण तैयार करता है भारत के लिए यानी इस देश के लिए, where the fortunes of news media industry have been on a downward path. वहाँ जहाँ पे यानी इस देश में अभी जो फ्यूचर है, फॉर्चून है, भाग्य है न्यूज़ मीडिया का और न्यूज़ मीडिया इंडस्ट्री का, वो अभी डाउनवर्ड पाथ पे चल रहा है, यानी पतन की ओर जा चला जा रहा है। The development is not a total surprise, ऐसा कदम उठाना कोई बहुत बड़ी सरप्राइज की बात नहीं है। For governments in many countries such as Australia and France have used their political capital in recent years to try and correct the enormous imbalance. ये जो फैसला लिया गया है या फिर ये जो कदम उठाया गया है, वो कोई सरप्राइज़ की बात नहीं है, क्योंकि कई ऐसे देश हैं जिसमें ऑस्ट्रेलिया का नाम यहाँ पे दिया गया है और फ्रांस का नाम दिया गया है, वे लोग भी अपने पॉलिटिकल कैपिटल का इस्तेमाल यानी जो पॉलिटिकल पावर का इस्तेमाल इन सब चीज़ों को यानी जो इम्बैलेंस है दोनों के बीच में उसको करेक्ट करने के लिए किया है। यानी बहुत सारे कंट्री ऐसा कर रहे हैं, भारत इकलौता ऐसा देश नहीं है कि जो कि इम्बैलेंस को पाटने का प्रयास कर रहा है न्यूज़ मीडिया पब्लिशर्स के बीच में और टेक प्लेटफॉर्म्स के बीच में। तो भारत ये पहला नहीं है, कोई सरप्राइज़ की बात नहीं है, दूसरे देशों में भी ऐसा हुआ है जिसमें ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। आगे देखिए, That exist between big technology companies that control news in the digital sphere today and the traditional journalism industry that keeps the wheels of the news running. ये जो विवाद है, जो फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया में जो इम्बैलेंस है, किसके किसके बीच की बात हो रही है? जैसा कि पहले ही हम लोगों ने चर्चा किया है कि जो टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं जो न्यूज़ को कंट्रोल करती हैं डिजिटली, और दूसरी तरफ जो न्यूज़ चैनल्स हैं या फिर न्यूज़ इंडस्ट्री है या जर्नलिज्म की इंडस्ट्री है जो कि न्यूज़ को एकदम कंटिन्यू रखता है, thereby also creating the basis for the conversations that are so important in a democracy. ये जो परिस्थिति है एक वार्तालाप का माहौल पैदा कर रहा है जिस पे बात की जाए जो कि ज़रूरी है इस डेमोक्रेसी के लिए। The investigations have been ordered on the basis of a complaint. ये जो इन्वेस्टिगेशंस की ऑर्डर दिए गए हैं वो इस आधार पे दिए गए हैं कि एक कंप्लेन आया था by India's digital news publisher association. Bharat के जो डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स एसोसिएशन है उनके द्वारा एक कंप्लेंट आई थी, उसके बाद इन्वेस्टिगेशंस का ऑर्डर दिया गया। विच है एलिज्ड, जिसने क्या किया है, आरोप लगाया है that Google not only dominates the market, Google न केवल मार्केट में वर्चस्व बनाए हुए है for information but also abuses this dominance, और वो अपने डोमिनेंस का गलत इस्तेमाल करता है। अब्यूज़ का मतलब होता है गलत इस्तेमाल करना, मिसयूज़ कर सकते हो, यानी अपने डोमिनेंस का अब्यूज़ करता है, यानी मिसयूज़ करता है। इट डज सो, ये ऐसा इसलिए करता है, द एसोसिएशन हैज़ एलिज्ड, ऐसा करता है, ये एसोसिएशन ने उस पर आरोप लगाया है। By not providing a fair share of the advertising monies, और वो जो एडवर्टीजमेंट दिखाता है उस जो पैसा होता है वो भी शेयर नहीं करता है इक्वली, सही तरीके से फेयरली शेयर नहीं करता है। And by not providing adequate information, और एडिक्वेट यानी पर्याप्त इंफॉर्मेशन भी नहीं दिखाता है। यानी India's digital news publishers association ने गूगल के बारे में कंप्लेन किया कि ये मार्केट में डोमिनेट करता है लेकिन अपने डोमिनेंस का मिसयूज़ करता है, और जो ये एडवर्टीजमेंट वगैरह से जो पैसा मिलता है वो भी फेयरली वो शेयर नहीं करता है और ना ही एडिक्वेट इन्फॉर्मेशन भी शेयर करता है। ये कंप्लेन है। अब इसके बाद इसकी जांच के आदेश दिए गए हैं। It has also complain that it does not get paid for the news snippets that appear in search. और इसने कंप्लेन भी किया, यानी इस एसोसिएशन ने कंप्लेन किया कि इस <clears throat> पे नहीं करता है, जो न्यूज़ के छोटे छोटे टुकड़े दिखाता है। देखे होंगे आप गूगल वगैरह पर सर्च करते हैं तो छोटे छोटे, ये नहीं कि पूरा न्यूज़ दिखाएगा, थोड़ा थोड़ा सा बाइट्स रखता है, तो उसके लिए भी पे नहीं करता है जो अपीयर होता है सर्च बॉक्स में। The association's broader point is that, जो एसोसिएशन है यानी डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स एसोसिएशन, उसका एक बहुत बड़ा जो पॉइंट है वो ये है कि the terms of engagement are unilaterally and arbitrarily, यानी जो भी इसका टर्म्स एंड कंडीशंस है वो एक तरफा है, वो जो चाहता है वो करता है। आर्बिट्ररी का मतलब होता है वही मनमाना, ये यूनि यूनिलैटरली का मतलब एक तरफा और आर्बिट्ररी का मतलब क्या हुआ, मनमाना। यानी इसका जो भी टर्म्स एंड ऑफ एंगेजमेंट है या फिर कंडीशंस है वो इसके अनुसार चलता है, ये मनमाना है इसका। Directed by the tech platforms, ये सारे चीज़ें होती हैं वो टेक प्लेटफॉर्म्स अपने तरीके से डायरेक्ट करती है। And there is nothing its members can do about it, और कुछ भी ऐसा चीज़ नहीं है जो इसके मेंबर्स कर सकते हैं इसके बारे में। The imbalance of power, power में जो असमानता है, इम्बैलेंस है, and the denial of a fair share of revenue, और इस बात से नकार देना कि वो एक फेयर मतलब जो सही शेयर होगा रेवेन्यू का, राजस्व का जो आप कमाते हैं, विल बी क्वेश्चंस दैट, ये सवाल होगा that watchdog will be interested in exploring, जिसको जो निगरानी का जो विभाग है वॉचडॉग, वो इंटरेस्टेड होगा पता लगाने में, एक्सप्लोर करने में। Come to the next paragraph. What was recognised by law makers in Australia, जो चीज़ ऑस्ट्रेलिया के जो लॉ मेकर्स हैं, कानूनविद हैं, उनके द्वारा जो रिकॉग्नाइज किया गया है, पता लगाया गया है, फॉर इंस्टांस एग्जाम्पल के तौर पे, when the last year came up with a law, जब पिछले साल वो साल वो एक कानून लेकर के आए, दैट साउट, सीक का हुआ साउट, सीक का मतलब होता है ट्राई करना, तो इसका मतलब समझ आइएगा ट्राइड होगा। That tried to level the playing field between big tech platforms and news publishers. उन्होंने क्या कोशिश की कि जो दोनों के बीच में इम्बैलेंस था उसको क्या करें, लेवल करें, यानी बराबर करने का प्रयास करने कर रहे थे। यानी दोनों के जो फील्ड है बिग टेक प्लेटफॉर्म्स और न्यूज़ पब्लिक पब्लिशर्स के बीच में जो खाई है उसको पाटने का प्रयास किया इस कानून के तहत।
Is a condition that is true around the world. ये जो कुछ कंडीशंस हैं, स्थितियां हैं, वो पूरे विश्व में सेम है और सही है, सेम नहीं सही है। इन इंडिया टू, भारत में भी the power imbalance exist, power का जो इम्बैलेंस है, असंतुलन है, वो है, एग्जिस्ट करता मतलब है। And has only gotten worse in recent years, और ये जो है कुछ के सालों में और भी ख़राब हो गया है, वर्स हो गया है। The news media industry which invests in journalist, जो न्यूज़ मीडिया इंडस्ट्री है जो कि जर्नलिस्ट पे इन्वेस्ट करती है, हैज़ struggle to stay afloat, वो अपने अस्तित्व को बनाने में भी स्ट्रगल करना पड़ रहा है उसको, यानी उसको स्ट्रगल करना पड़ रहा है किसी इन चीज़ों को जारी रखने में। While the big tech platforms have become more and more powerful, और जो बिग टेक प्लेटफॉर्म्स है दिन पे दिन और भी पावरफुल होते जा रहे हैं, यानी न्यूज़, न्यूज़ मीडिया इंडस्ट्री है वो किसी तरह से सर्वाइव कर रही है। स्टे अफ्लोट मतलब किसी तरह काम चलाना जारी रखना, लेकिन वहीं जो हम लोग टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म की बात करें, दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर रही है और भी ज़्यादा पावरफुल होती जा रही है। But the Australian case is one of the rare investigations by the government in publisher platforms. लेकिन ऑस्ट्रेलिया का जो केस है वो एक रेयर इन्वेस्टिगेशन के केस में आता है जो पब्लिक प्लेटफॉर्म्स के रिलेशनशिप्स के बारे में है। The current investigations in India is more a case of publishers finding an appropriate existing forum in search of relief. और भारत के जो मौजूदा इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, निगरानी हो रही है, जिसमें आप देखेंगे कि ये जो केस है ना of publishers finding an appropriate existing, जिसमें कोशिश ये की जा रही है कि जो पब्लिशर्स हैं हमारे यहाँ, न्यूज़ पब्लिशर्स, उनको एक अप्रोप्रिएट एग्जिस्टिंग फोरम मिले, यानी जहाँ पे वो अच्छी तरह से एग्जिस्ट कर सके ताकि उनको रिलीफ मिल सके। The sustainability of journalism in digital era has far reaching implications. यानी सस्टेन करना मतलब टिकना, और जर्नलिज्म का आज का सस्टेन करना, कंटिन्यू करना डिजिटल एरा में एक बहुत बड़ा बाधा उत्पन्न हो गया है। यानी इसमें बहुत सारे दूरगामी बाधाएं हैं। इम्प्लीकेशंस का मतलब होता है जो बाधाएं हैं। स्पेशली इन अ डेमोक्रेसी, खासकर डेमोक्रेसी में इसके लिए बहुत सारे बंधन हैं और बाधाएं भी हैं। It has been quite evident in recent years, हाल फिलहाल के सालों में ये पूरी अस्प-, पूरे स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है that the industry has ended up sacrificing quality in a quest for more eyeballs and nuance in the quest for more emotional engagement. हाल फिलहाल के दिनों में देखने को क्या मिल रहा है कि इसने अपने जो क्वालिटी है उसके साथ कंप्रोमाइज़ किया है। लिखा हुआ ना एंडेड अप सेक्रीफाइंग क्वालिटी, यानी इसने क्वालिटी को भेंट चढ़ा दिया है। किस चक्कर में? इन क्वेस्ट फॉर, मतलब एक ये चक्कर में, किस चीज़ के चक्कर में? मोर आईबॉल्स, यानी ज़्यादा लोग इसको देखें। और नुआंस करना, नुआंस करने लगा है, मतलब एक दिखावा करने लगा है। किसके चक्कर में? इमोशनल एंगेजमेंट के चक्कर में। तो आजकल अगर आप न्यूज़ चैनल देखते होंगे तो आप ज़रूर इस बात को समझ रहे होंगे कि आजकल के जो न्यूज़ चैनल्स हैं उनकी मजबूरी ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स, क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा है, प्लेटफॉर्म्स ज़्यादा हो गए हैं, न्यूज़ चैनल्स ही केवल माध्यम नहीं है, सोशल मीडिया भी माध्यम है। साथ ही कई ऐसे अभी आप पत्रकार देख रहे होंगे जो अपना खुद का चैनल चला रहे हैं। तो ऐसे केस में कॉम्पिटिशन्स बहुत ज़्यादा है और कंपटीशन के चक्कर में यहाँ पे जो इसकी क्वालिटी है उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता है। किसी भी चीज़ को ऐसे पेश किया जाता है कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देखें, उसमें दिखावा ज़्यादा है, न्यूज़ कम होता है। तो इन सब चीज़ों की वजह से थोड़ा सा क्वालिटी है जो न्यूज़ मीडिया का वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है और उस पर ध्यान देने की भी ज़रूरत है। The cost of not being able to get fair value for journalistic effort can never be overpraised enough. कह रहा है कि the cost of not being able to get a fair value for journalistic effort can never be overpraised enough. यानी जो कॉस्ट होता है एक फेयर वैल्यू प्राप्त करने के लिए जर्नलिस्टिक एफर्ट का, यानी जो आप जर्नलिस्टिक एफर्ट लगाते हैं उसके लिए जो आपका कॉस्ट होता है, फेयर कॉस्ट वैल्यू होता है, उसको ओवर प्रेज्ड नहीं किया जा सकता है, यानी उस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जा सकता है। यानी ये नहीं कि पैसा के लिए आप कुछ भी कर लें, उसको प्रेज नहीं किया जा सकता है। तो जर्नलिस्ट में एक प्रोफेशन है, एक नोबल प्रोफेशन है, इसमें चीज़ों को वही दिखाना चाहिए जो सही है। और सही न्यूज़ चैनल अगर आप देख, इसका एग्जाम्पल समझना चाहते हैं तो दूरदर्शन का न्यूज़ देखें, नेशनल टीवी का, वहाँ पे आप देखेंगे कि किसी प्रकार का कोई भड़काऊ भाषण नहीं, किसी प्रकार का कोई ज़्यादा इंथुजियाज्म नहीं, न्यूज़ जैसे पेश किया जाता है वैसे पेश किया जाता है। लगता है कि ये प्रेजुडिस नहीं है, लगता है किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो ये न्यूज़ चैनल ऐसा होना चाहिए। आजकल की जो न्यूज़ चैनल्स हैं वहाँ पे केवल कमाई का एक साधन हो गया है, न्यूज़ को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। तो इन सब चीज़ों पे भी ध्यान रखने की ज़रूरत है, खासकर डेमोक्रेटिक कंट्री में। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले एडिटोरियल में। Till then good bye and take care.